हेलो एवरीवन, यह है यूट्यूब वीडियोस वर्ल्ड चैनल और आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे ऑटोकैड की फ़ाइल को हम staad Pro में कैसे इंपोर्ट करते हैं। सबसे पहले मैं एक फ्रेम बनाता हूँ और उसको फ्रेम को बनाने के बाद उसे सेव करेंगे, उसके बाद हम उस फाइल को इंपोर्ट करेंगे staad Pro में। उससे पहला एक सवाल जो हम सभी के माइंड में आता है कि ऑटोकैड की फ़ाइल को इंपोर्ट करना staad Pro में क्या ज़रूरत है। देखिए होता क्या है, जब हमारे पास आर्किटेक्चर ड्राइंग मिलती है इस तरह से मिलती है कुछ, मान लीजिए एक बिल्डिंग का एक रूम का प्लान है टॉप व्यू, तो जो आपको ड्राइंग मिलेगी उस तरह से मिलेगी, यानी कि जो वॉल है विड्थ है वो टू लाइंस में शो की हुई है। बट आपको जब staad Pro में इसको मॉडलिंग करनी है इसकी, तो आपको कैसे बनानी होगी, सिंगल लाइन स्ट्रक्चर बनाना होगा, यानी कि सेंटर लाइन आपको चाहिए होगी। ठीक है, अब अगर आपको ये सेंटर लाइन चाहिए तो आप क्या करेंगे, या तो आप इस डिस्टेंस को मेज़र करेंगे, फिर इस डिस्टेंस को मेज़र करेंगे, फिर कैसे कैसे कैलकुलेट करके सेंटर लाइन का डिस्टेंस पता करेंगे, और उसके बाद उसको staad Pro में ड्रॉ करेंगे, तो कितना टाइम लगेगा। तो इससे अच्छा है कि हमने क्या किया कि हमने centre line STAAD Pro AutoCAD में बना ली। उसके बाद जो ये जो आपकी ब्लू लाइन है, आउटर लाइन है, इनको हाइड कर दिया। जो हमारी सिंगल लाइन बची ये, इसको हमने सेव कर लिया और फिर इसको इंपोर्ट कर लिया staad Pro में, है ना। ये तो छोटा प्लान है, बना सकते हो, लेकिन बहुत कॉम्प्लिकेटेड प्लान होते हैं। तो उसमें हम मॉडलिंग करने के लिए क्या करते हैं, पूरे स्ट्रक्चर की एक सेंटर लाइन बना लेते हैं, फिर उस सेंटर लाइन को इंपोर्ट कर लेते हैं staad Pro में। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो एल से लाइन कमांड लिया मैंने, एंटर किया और यहाँ पे जी क्लिक किया। और क्योंकि देखिए यहाँ पे यूनिट्स का क्या मतलब है, आप जब ऑटोकैड में कुछ बना रहे हो तो यूनिट्स क्या लोगे, उसकी कोई ज़रूरत नहीं होगी। देखिए जैसे यहाँ पे कुछ भी आ रहा है, जब हम इस फाइल को इंपोर्ट करेंगे तो staad Pro पूछेगा कि कौन सी यूनिट्स है। मान लीजिए मैं यहाँ पे हंड्रेड की लाइन खींचता हूँ एक, अगर मैं staad Pro में इंपोर्ट करते वक्त मीटर डालूंगा तो हंड्रेड मीटर हो जाएगा, एम एम डालूंगा तो एम एम हो जाएगा। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे डाला हंड्रेड एम एम, ठीक है, ये एक लाइन आ गई। फिर लाइन कमांड लेते हैं और एक डालते हैं वन फिफ्टी एम एम, उसके बाद हंड्रेड और इसको क्लोज कर देते हैं। फिर सॉरी दोबारा से वन फिफ्टी, हंड्रेड एंड वन फिफ्टी, ये एक फ्रेम बन गया है। अब हम क्या करेंगे, इस फ्रेम को सेव करेंगे, सेव एज। डेस्कटॉप पे एक फोल्डर बनाता हूँ मैं डी डब्ल्यू जी से, ठीक है, ये फोल्डर है डी डब्ल्यू जी। इस फोल्डर के अंदर इस फाइल को मैं सेव कर देता हूँ। फिर दोबारा मैं सेव एज जाता हूँ और दोबारा इसी फोल्डर में इसी फाइल को सेव करता हूँ, लेकिन फॉर्मेट क्या होगा हमारा, डी एक्स एफ, ठीक है। ये डी एक्स एफ जो है मैं ये इस फॉर्मेट में सेव कर लेता हूँ, इसी फाइल को क्लोज। अब उस फोल्डर में दो फाइल हो गई, एक ऑटोकैड की डी डब्ल्यू जी फाइल और एक डी एक्स एफ फाइल। अब ऑटोकैड को क्लोज कर देता हूँ मैं। अब मैं staad Pro ऑन करता हूँ, ठीक है। जो हमने 100 एम एम लिया था उसको हम मीटर एज्यूम करेंगे। न्यू प्रोजेक्ट, यूनिट मीटर, और हम यहाँ फाइल में जाएंगे और इंपोर्ट करेंगे डी एक्स एफ। याद है आपको हमने फाइल जो सेव की थी डी एक्स फॉर्मेट में की थी। इंपोर्ट, डेस्कटॉप पे जाएंगे हम, डी डब्ल्यू जी नाम से फोल्डर था, इसके अंदर ड्राइंग वन, इसके अंदर दो फाइलें थी, एक डी डब्ल्यू जी एक डी एक्स एफ, क्योंकि staad Pro को डी एक्स एफ चाहिए तो वही फाइल दिखा रहा है। ओके, अब ये पूछ रहा है जो हमने प्लेन बनाया था, यानी हमने तो ऐसे बनाया था फ्रेम ऑटोकैड में, तो ये कौन से प्लेन में रखना चाहता हूँ, ये एक्स है और ये वाई है। अगर ऐसे रखना चाहते हो तो आपको जेड सेलेक्ट करना पड़ेगा क्योंकि ये जेड होगा टॉप, ठीक है। अगर आप ऐसा नहीं रखना चाहते, प्लान रखना चाहते हो कि ये एक्स और ये जेड, तो ये वाई होगा। तो वाई करके देखते हैं, यूनिट मीटर, 100 मीटर, देखिए आगे। अब मेज़र करके देखें ज़रा, 100 मीटर और ये 150 मीटर, ये आपका प्लान आ गया, ठीक है। तो इस तरह से हम ऑटोकैड से ऑटोकैड की फ़ाइल को staad Pro में इंपोर्ट करते हैं। सब्सक्राइब करना ना भूलें, कमेंट करना ना भूलें प्लीज़। और मेरी एक वेबसाइट भी है W W dot Engineers4civil dot com, जहां पर मैं डॉक्यूमेंटेशन, अ, कुछ दिनों में डालने वाला हूँ, लेक्चर्स के नोट्स डालने वाला हूँ, और जो भी आपको चीज़ डाटा चाहिए वो डालने वाला हूँ। तो वहाँ से आप डाटा ले सकते हैं, सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने का लिंक, क्रैक कैसे करना है, ये सब आप वहाँ पे देख सकते हैं। तो प्लीज़ विजिट कीजिएगा, जो डिस्क्रिप्शन में आपको साइट दी हुई है। Thank you.